हेलो फ्रेंड्स गूड मॉर्निंग नमस्ते तो फ्रेंड्स कैसे हो आप सभी आप सुवी का बहुत बहुत स्वागत है मारे चनल में और फ्रेंड्स आज मैं लंच में बनाने जा रही हूँ बेशन की सबजी ग्रेवी वाली आचल बोल रहे थी काफी दिनों से लेकिन मैं नहीं बनाती थी फ्रेंड्स अक्सर में लंच में देने के लिए बनाती थी सुखी सबजी भुजिया बनाती थी भिंदी का, आलू का या फिर जो भी बनाती थी जिस भी सब्जी तो मैं सुखा ही बनाती थी पर इसको नजञदा ग्रेवी वाली पसंद है दोनों बच्चे को मैं इसलिए नहीं बनाती थी क्यूंकि इसमें टाइम भी ज़ादा लगता है और ग्रेवी ना लंच मितलब बॉक्स से थोड़ा बाहर आ जाता है तो ठीक नहीं लगता है तो बस आज में क्या कर रहे हैं थोड़ा पहले जगी अधा कंटा तो अच्छे से सब्जी बन जाता है इसमें टाइम लगता है जादा ना और बस ये मैं लंच पैकती हूँ न तो ये वाला डबा में प्लोथीन में डाल देती हूँ ताकि अगर थोड़ा हलका भी ग्रेवी निकले तो वस प्लोथीन में ही निकले और इसका बाहर नहीं आए तो फ्रेंट्स यहां पर आचल जाएगी सवेरे क्योंकि वह जाती है खेलती है तो उसके पापा बाइक से पहु चों यहां तो दोनो बॉतल में मैं थोड़ा थंडा पॉनि मिक्स कर देती हूं और एक मॉतल में साड़ा पॉनि दूंगी और एक मॉतल में रस न ऑर चीणी मिक्स कर के दूंगी तो चलिए कर लेते हैं को तो देखिए यहां पर आचल जा चुकी है इसकूल और आयांस भी अब रेडी हो गया है करीब करीब और अब इसका दिखिए लंच में पैक करके इसका भी टिफिन मैं इसमें रख देती हूं प्लोथिन में डाल देती हूं क्योंकि इसका ग्रेवी बाहर ना आए क्योंकि बच्चों को काफी दिक्कत हो जाएगा रोटी प्राठा में अगर चला जाएगा तो ग्रेवी और फ्रेंड्स इसको भी बेशन वाली सब्जी पसंद है तो खा रहा है अपने से यसे तो खाता न यह जल्दी अपने से हमको इखलाना पड़ता है तो मैं इधर पैक कर रही थी तो उसको बोली कि बेटा कुछ-कुछ खा थोड़ा बहुत सीखो खाने के लिए अपने जल्दी खाना नहीं चाहता है सुबह-सुबह और अब यहां पर मैं इसको रेडिक कर रही हूं क्रीम प कर रही हूं तो बिना माइक का रिकॉर्ड कर रही हूं क्योंकि बहुत पार हम गयस कि इस बात को कि जब भी माइक लगा के हम रिकॉर्ड करते हैं तो उसमें वोल्यूम मतलब आवाज जो है न काफी कम आता है तो आज मैं माइक नहीं लगाई हूं और देखे फ्रेंट्स इसका यहां पे पैजामा है काफी जादा लंबा है और उपर का टी-सर्ट जो पहना हुआ है यह काफी जादा साइज से चोटा है पता नहीं ऐसे कैसे हो जाता है स्कुल के नाफ से वहा बनता है एक दुकान में मतलब वहीं जाना होता है हम लोग को वहीं से उठाते हैं कपड़े को ड्रेस को तो रॉल नंबर वाईज होता है वो पूछ लेते हैं किस क्लास में सेक्षन क्या है रॉल नंबर क्या है और ड्रेस निकाल के देते हैं तो काफी उल्टा पुल्टा हो जाता है पता नहीं कैसे तो वहीं उसको मैं पैजामा को ठीक कर रहा है और बच्चों को भी जुकाम हो रहा था तो मैं बोल रही थी कि आज मत लो रसना और चीनी क्योंकि यह नम चीनी मिलके पानी में और गुलकोच बन जाता है ठंडा होता है तो और ज्यादा सरदी बढ़ने का चांस रहता है तो लेकिन यह माना नहीं ले लिया खुद से और उसको चक के देख रहा था और फ्रेंट्स बच्चे भी चले गाए आयांस भी चला गया स्कूल और अब मैं लगी हूं घर के कामों में बेड़ वेगरा ठीक कर रही हूं फ्रेंट्स क्योंकि मंदिर जाना है फिर तो चलिए काम में लग जाते हैं फिर स्बस्क्राव जाना है झाल झाल तो फ्रेंट्स यहां पर देखिए घर के मेरे उधर का सारा काम हो चुका है और अब मैं यहां पर चुले को साफ कर रही हूँ अगर कीचन साफ नहीं हो अगर सारा काम हो जाए कीचन साफ नहीं हो तो फिर लगता है कुछ भी साफ नहीं है घर में फ्रेंट्स लगता है मेरा अ कीचन को साफ करना बहुत ही जरूरी हो जाता है बस यही काम करना बाकी रह गया है इसको मैं अच्छे से साफ कर लूँगी ताकि मैं नहां दो के फिर पुजा के लिए जा सकूँ और वहां से आऊं तो मुझे साफ सुथरा मिले कीचन और मैं खाना बनाऊंगी आज सेटरड़ है तो खिचड़ी ही बनाऊंगी फ्रेंट्स मैं यहां पर चुले को अच्छे से साफ कर लेती हूँ और अब यहां पर दिखिए यह कर रहे हैं पुजा क्यूंकि जिनका भी पहले नहाया हो जाता है तो वो पहले ही पुजा कर लेते हैं घर में फिर और बाद में मैं सारा समान लेके मंदिर जाती हूँ अगर मैं पहले नहा लेती हूँ तो मैं पुजा कर लेती हूँ फ्रेंट्स घर में और सारा समान लेके फिर जली जाती हूँ मंदिर इन्होंने कर लिया यहां पर घर में पूजा और मैं यहां पर ले रही हूं सारा समान जितना भी पूजा का समगरी होता है फ्रेंस सारा भर लेती हूं मैं साजी में और उसके बार निकलती हूँ और यहां पर दिख्षिया हम ने साड़ी पहना हुआ है और साड़ी में गर्मी के मौसमिफरेंट्स पहनना काफी जादा बहुत जादा और गर्मी और उल्जन लगता है लेकिन पूजा के टाइम साड़ी पहना हम लोगों को भारतिय नारी को जादा मतलब अच्छा होता है पहनना चाहिए क्योंकि हमारे इंडिया में तो साड़ी ही हमारा पहनना चाहिए लेडिस को साधी सुधा लेडिस को हमारा कल्चर हमारे सभिता संस्कृति जो हमें सिखाती जो चलते आ रहा है उसको निभाना उसको करना काफी अच्छा होता है दिल को सुकून मिलता है फ्रेंट्स अगर जो बड़े बुजरुग कहते हैं जो करते आ रहे हैं उस तरीके से पूजा पाट करना और रहना हर चीज में बहुत ही अच्छा होता है मन को सांती मिलती है तो ह करना ही चाइए तो देखिए अब यहाँ पे मेरा तैयारी हो चुका है और कुछ दिर में निकल जाएंगे मंदिर और बस निकलते हैं बस भ lange आप यह मेंूधे lij Horse कभी च्पट गया तो कभी वो च्पट गया यह नहीं लिए दो वह नहीं लिए होते राता है बस अब खुछ दिर में निकल जाएंगे मंदिर के लिए तो फ्रेंट्स यहाँ पे देखिए आप सभी के साथ बाते करते करते कितना अच्छा लगता है बताना हर चीज जितना जैसे जिस काम को मैं करती हूँ हर चीज आप सभी के साथ सेर करती हूँ तो काफी अच्छा लगता है फ्रेंट्स और यहाँ पे दिखिए पुजा करके आ गई थी तो मैं अब करूंगी नास्ता सुबह रोटी बनाई थी और बेशन की सब्जी और यह आप सभी को पता होगा हम जैसे बताएं पिछले व्लोग में कि इनको ना सबेरे रोटी खाना या फिर प्राठा खाना कुछ भी नास्ता पसंद रहें यह डारेक्ट खाना खाएंगे चावल दाल या फिर सत्तू पी लेंगे तो हम इनको बोले कि खा लेजे सब्जी रोटी पर बोले नहीं हमको सत्तू दे दो और यह बढ़ गया अपना कंप्यूटर पर क्लास करने के लिए और मैं नास्ता करके अब यहां पर फ्रेंट्स खाना की तयारी कर रहे हूं खिचरी चड़ा रहे हूं फ्रेंट्स प्रेंट्स तो फ्रेंट्स हमने खिचली चड़ा दिया है मेरा खिचली पकर रहा है और अब यहां पर मैं मसीन में दे देती हूं कपड़े को तो पहले मैं सोच रही थी कि वाइट कपड़े ही दूंगी फ्राइडे का जितना भी ड्रेस है बच्चों का लेकिन फिर सोची दे देती हू सबी कपड़े देती हूं डेली उजवला भी क्यूंकि बार बार दोना पड़ता है गर्मी काफी क्या फ्रेंट्स रहने का मन नहीं करता है बाहर और साड़ी में तो और भी गर्मी लग रहा है तो मैं सोच रही थी सारा काम कर लो फिर एकठे दो के फिर इसको भी धोंगी औ और आज सटर्डे है ना फ्रेंट्स तो कल संडे हो जाएगा तो संडे को मैं नहीं चाहती हूं कि धों कपड़ा एक दिन पहले दो लेती हूं क्योंकि अगर कहीं बारिस आ जाए कहीं बिजली नहीं रहे तो काफी दिक्कत हो जाता है फिर टेंसन बना रहता है कि कपड़े इसकुल वाला और फिर मंडे से वाइट ही हो जाता है तो मैं सटर्डे को धो लेती हूं और सटन संडे को मैं आयरम कर लेती हूं तो देखिए उधर मेरा हो चुका है मसीर में हमने दिया कपड़े और उधर कपड़े भी हो रहे मेरे और यहां पे खिचली बन चुका था और यहां पर मैं चोखा को फ्राय कर रही हूं आलू का चोखा फ्रेंट्स और मैं डारेक्ट दे देती हूं तेल और प्याज दे करके डारेक्ट मैं पूरा का पूरा आलू दे के मैस कर देती हूं इसे दल घटनी जिसे मैं दाल को मैस करती हूं गाटती हूं फ्रेंट्स तो हमारे बिहार में फेमस है दल घटनी ही बोलती है और मैं इसको अपने पसंद से घर में बनवाई हूं फ्रेंट जब मेरा दिवान बन रहा था ना, तो करीगर से मैं बनवाई हूं अपने मतलब बोल करके कि इतना बड़ा ही बनाना है, क्योंकि इससे सारे कम हो जाते हैं मेरे खाना बनाना और चोखा का ईसका बहुत अच्छे से मेंस हो जाता है तो इस से में कड़ लेती हूं और फिर जब यह मेंस हो जाएगा अच्छे से तो फिर मैं छुलनी चला करके इसको बूंड लूंगी चोखे को और इधर क्षचली में हमने गरम पानी करके डाल दिया है है और उसको चुका लगा देंगे वस खाना रेडी है और हस्बेंट जी के लिए मैं निकाल दूंगे अभी खाना क्योंकि इन्होंने सत्तू ही पिया है तो भूक लग रही होगी और मैं रोटी खाई हूं तो बाद में खाऊंगे और चिप्स चान दूंगे फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स यहाँ पे हमने इनके लिए खाना निकाल दिया है और खाना काफी जादा गराम है फ्रेंट्स तो बस भई हाथ वला फ्रेंट खोज रही थी खाना ठंडा करने के लिए क्योंकि उसका कभी ज़रत नहीं पड़ता न तो किधर राता किधर नहीं जल्दी मिलता बहुत भी नहीं है और फ्रेंट्स बस्माप्त करूंगी यहीं पर आप सब को हमारा ब्लोग कैसा लगा आज का अच्छा लगा तो लाइक कमेंट जरूर करिएगा और और सब्सक्राइब करके अल बटन को प्रेस कर लेजीएगा फ्रेंट्स ताकि मेरी हर एक वीडियो के आ तेले ये मुस्कुरा तेले यार कुस रहे ये बाई